Hello guys, welcome to my YouTube channel knowledge study plus. तो गाइस आज हम करने वाले हैं mathematical physics में की टॉपिक। तो गाइस आज देखते हैं हम कौन से टॉपिक की बात करने वाले हैं। तो गाइस आज हम देखने वाले हैं वेक्टर के घटक यानी कि कंपोनेंट ऑफ ए वेक्टर। तो गाइस इसके दो घटक होते हैं। पहला जो होता है हमारा, तो गाइस पहला घटक होता है हमारा वेक्टर के एक तल में समकोणिक घटक यानी कि rectangular components of a vector in a plane. और गाइस देखते हैं दूसरा कौन सा होता है, इसके वेक्टर के घटक दूसरे कौन से होते हैं। तो गाइस दूसरा होता है हमारा त्रिविमीय सदिश के समकोणिक घटक यानी कि rectangular components of three dimensional vector. तो गाइस हम देख अब बात करते हैं पहले घटक की। तो गाइज हम आपको बता दें कि ये दूसरा घटक जो हमारा, इसको हम दू, दूसरी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि ये वीडियो आपकी कुछ ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए हम इसमें पहले घटक की बात करते हैं गाइज। तो गाइज देखते हैं हम वेक्टर के घटक यानी कि कंपोनेंट ऑफ ए वेक्टर क्या होता है। तो गाइज इसकी डेफिनेशन देखते हैं हम। सदिश यानी कि वेक्टर ए वेक्टर के घटक संख्या में कितने ही हो जाते हैं, लेकिन शर्त यह है कि सबका योग यानी कि योग ए वेक्टर के बराबर हो। सामान्य समकोणिक घटक यानी कि रेक्टेंगुलर कंपोनेंट काम में लाए जाते हैं जो एक दूसरे के लंबवत होते हैं यानी कि परपेंडिकुलर होते हैं गाइज। तो गाइज हम आपको बता दें कि जो हमारे वेक्टरों के घटक जो होते हैं वे कितने भी कितने ही हो जाते हैं, लेकिन शर्त यह है कि सबका योग यानी कि सबकी जो एड रूम जो होता है हमारा यानी कि ए वेक्टर जो होता है वो सेम होता है, चाहे समकोणिक घटक यानी कि रेक्टेंगुलर कंपोनेंट यानी कि समकोण समकोणिक घटक का मतलब होता है गाइज जिसके यानी कि कोने यानी कि समान होते हैं, जिस भी एंगल के कोण यानी एंगल समान होते हैं वही समकोणिक घटक कहलाते हैं, जो एक दूसरे के लंबवत यानी कि परपेंडिकुलर हैं। तो गाइज हम आज बात करते हैं इसका पहले घटक की। तो गाइज देखते हैं हम वेक्टर के एक तल में समकोणिक घटक यानी कि rectangular component of a vector in a plane. तो गाइज की डेफिनेशन देखते हैं हम। तो गाइज देखते हैं, मान लिया कि एक्स वाई तल में सदिश यानी कि वेक्टर ए वेक्टर है जिसका एक सिरा यानी कि मूल बिंदु ओरिजिन ओ है। तो गाइज इस डेफिनेशन को आप डायग्राम के द्वारा भी समझ सकते हैं। जैसे कि आप समझते हैं कि मान लिया कि एक्स वाई तल जो यानी कि वेक्टर ए वेक्टर हैं जिनका एक ही सिरा यानी कि मूल बिंदु ओरिजिन है।
ओ एक्स यानी कि ओ एक्स और ओ वाई दो समकोणिक यानी कि रेक्टेंगुलर अक्ष हैं यानी कि एक्सिस हैं। वेक्टर ए वेक्टर के ओ पी डैश और ओ क्यू डैश वियोजित घटक यानी कि रिसोल्व्ड कंपोनेंट हैं, जिन्हें तो गाइज हम आपको बता दें जिन्हें हम A vector A vector A vector X plus A vector Y के द्वारा डिनोट करते हैं। तो गाइज हम डेफिनेशन देखते हैं इसकी। मूल बिंदु ओरिजिन ओ है। ओ एक्स और ओ वाई दो समकोणिक यानी कि जिसके कोण बराबर हों, एंगल बराबर हों, वो रेक्टेंगुलर कहला, अक्ष कहलाती है। वेक्टर ए वेक्टर के ओ पी डैश और ओ डैश क्यू वियोजित घटक यानी कि रिसॉल्व्ड कंपोनेंट्स हैं, जिन्हें ए वेक्टर एक्स और ए वेक्टर वाई से प्रदर्शित किया जाता है सदिश के जोड़ यानी कि सम के नियम से। जैसे कि डायग्राम के द्वारा भी समझ सकते हैं गाइज आप, डायग्राम के द्वारा हमें अच्छा पता चलता है गाइज। तो गाइज आप समझ सकते हैं कि ओ एक्स और ओ वाई दो समकोणिक यानी कि दो समकोणिक यानी जिनके समान एंगल होते हैं वो ही समकोणिक अक्ष कहलाती है। वेक्टर ए वेक्टर के ओ पी डैश यानी कि ओ पी डैश और ओ क्यू डैश विद्युत घटक यानी कि रिसोल्व्ड कंपोनेंट हैं, जिन्हें हम ए एक्स और प्लस वेक्टर ए वाई से प्रदर्शित किया जाता है सदिश के जोड़ यानी कि सम के नियम से। हमें ये पहले क्वेश्चन प्राप्त हो रही है गाइज। तो हम नेक्स्ट देखते हैं गाइज, ए वेक्टर एक्स और ए वेक्टर वाई के परिणाम यानी कि resultant O P equal to bracket A X तथा O Q bracket equal to A X है और ए वाई सदिश यानी कि वेक्टर ए वेक्टर के दो वियोजित घटकों यानी कि रिसोल्व कंपोनेंट्स के मान है। यदि ए वेक्टर सदिश एक्स अक्षित से अल्फा एंगल बनाता है तो। तो गाइस इस डेफिनेशन को हम डायग्राम के द्वारा भी देखते हैं।
तो गाइज ए वेक्टर एक्स यानी कि ए वेक्टर एक्स और ए वेक्टर वाई के परिणाम यानी कि रिजल्टेंट ओ पी से हमें प्राप्त जो हो रहा है गाइज वो यानी कि ए एक्स प्राप्त हो रहा है गाइज, और ओ क्यू से हमें ए वाई प्राप्त हो रहा है गाइज, और ए वाई ए वाई सदिश यानी कि वेक्टर ए के दो दो घटक यानी कि रिजल्टेंट कंपोनेंट्स के मान हैं। यदि ए वेक्टर एक्स एक्सिस यानी कि एक्स एक्सिस से अल्फा अल्फा कोण बनाता है तो आगे देखते हैं गाइज। तो गाइज हमें जो क्वेश्चन प्राप्त हो रही है वो A X equal to A cos alpha, A Y equal to A sine alpha equal to A cos bracket pi upon two minus alpha, मतलब ये हमारा त्रिकोणमिति का सूत्र लग रहा है गाइज, सूत्र लग गया यानी कि फॉर्मूला यूज हो रहा है इसमें। तो A Y equal to A cos यानी कि ये जो हमारा A sine alpha A cos five five two लगाने पर ये हमारा ए कॉस एल बीटा में चेंज होगा गाइज। अब हम इसको कॉमन कर लेते हैं, यानी कि इसे हम जैसे कि आप देख पा रहे हैं पाई बटे अपॉन टू माइनस अल्फा को हम कॉमन कर रहे हैं, यानी कि pi upon two minus alpha equal to beta है। तो हमें ये क्वेश्चन प्राप्त हुई गाइस, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे A square plus A Y equal to A square cos square alpha plus A square sine square alpha equal to A square. हमारा जो सूत्र पुट हो रहा है वो गाइज हम बता दें कि यानी कि जैसे कि आप आपने कभी पढ़ा होगा A plus A square plus B square का सूत्र, वो हमारा ये सूत्र फिट हो गया, यानी कि जैसे कि देख पा रहे हैं A square under root A square plus A square by equation two प्राप्त हो रही है गाइज। तो नेक्स्ट देखते हैं गाइज, सदिश यानी कि वेक्टर ए वेक्टर की दिशा एक्स एक्सिस से अल्फा एंगल से वाई एक्सिस से बीटा एंगल से दी गई, जिसमें हमें cos alpha equal to cos bracket A into X equal to A X upon A तथा cos beta equal to A A vector upon Y A Y upon A. Question three प्राप्त हो रही है गाइज हमें। तो कहने का मतलब यह है गाइज कि हमें जो सदिश वेक्टर ए ए की जो दिशा डायरेक्शन है वो एक्स एक्सिस से अल्फा एंगल से वाई एक्सिस से बीटा एंगल से दी गई है, जिसमें हमें ये क्वेश्चन प्राप्त हो रही है गाइज। तो नेक्स्ट देखते हैं गाइज, तो is equal to cos square alpha plus cos square beta is equal to A x square plus A y square upon A square. तो ये सूत्र जो हमारा पिट हो रहा है गाइज, ये त्रिकोणमिति का यूज हो रहा है। इसमें cos square square alpha plus cos square beta equal to one, मतलब इसका मान जो होता है हमारा वो त्रिकोणमिति में वन होता है। और नेक्स्ट देखते हैं गाइज, यदि एक्स एक्सिस यानी कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अनुदिश यानी कि उसके समांतर यानी कि एकांक सदिश, जिसका एकांक सदिश का मतलब होता है जिसका मान एक होता है वो एकांक सदिश कहलाता है, जैसे कि आई तथा जे हो तो। तो देखते हैं क्वेश्चन जो हमें प्राप्त हो रही है गाइज। तो A vector R equal to A X I और vector Y A vector Y equal to A Y J प्राप्त हो रही है गाइज। तो अतः क्वेश्चन सिक्स से हमें प्राप्त होती है गाइज दो क्वेश्चन, जैसे आप देख पा रहे होंगे A A vector equal to A X I plus A Y J, question four. Next देखते हैं गाइज। तो गाइज दूसरी क्वेश्चन में प्राप्त हो रही है A vector equal to A cos A I plus A cos B I, यानी क्वेश्चन फोर। और क्वेश्चन फोर और फाइव से हमें ये यानी कि जो इसका रिजल्ट प्राप्त हो रहा है गाइज, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे A is equal to A vector upon A is equal to cos A I plus cos B J. तो गाइज हमें ये क्वेश्चन प्राप्त हुई। हम उसका दूसरा टॉप यानी दूसरा इसके घटक जो है हमारे वो दूसरी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे गाइज। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें तथा आपका कोई भी कमेंट है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।